बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ashiyana desi food vlog में maria sajid का सबको सलाम। तो आज हमारे आशियाने में बन रही हैं बहुत ही मज़ेदार dhaba style meqroni। तो मकरूनी हम बना रहे हैं तो हमारे पास तीस ग्राम मकरूनी है हमने ले ली है और शिमला मिर्च ली है हमने, दो अदद शिमला मिर्च ली है और लहसुन और सब्ज़ मिर्च ली है। आप अपने हिसाब से ले लें। टमाटर लिए हैं दो अदद, प्याज लिए हैं हमने दो अदद और चिकन लिया है हमने ढाई सौ ग्राम लिया है। और स्पाइसेस में लाल मिर्च एक चम्मच है, कुटी हुई लाल मिर्च है वो भी एक चम्मच हमने लिया है और नमक लिया है एक चम्मच और सफ़ेद मिर्च लिया है एक चम्मच, ओरिगानो लिया है हमने आधा चम्मच और अंडा लिया एक अदद और चिली सॉस, सिरका और सोया सॉस हमने एक एक चम्मच लिया है। तो हम सबसे पहले अब मकरूनियों को उबालेंगे, उबाल के बॉयल करके हम इसको पकाएंगे dhaba style में। तो जी पानी हमने हमारा गर्म हो गया है तो इसमें हम मकरूनियाँ डालते हैं। तो ये dhaba style मकरूनियाँ बहुत ही मज़ेदार बनती हैं, ज़रूर बनाएं, बहुत इजी और यमी होती हैं। तो इसमें एक चम्मच हमने नमक डाल दिया है और एक ही चम्मच हम इसमें ऑयल का डाल देंगे। तो जो लोग मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को प्रेस करें ताकि हर आने वाली मेरी वीडियो आप तक पहुंच सके। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें। तो इस हम हांडी में मतलब के बनाएंगे, dhaba style हांडी में बनाएंगे। इसमें हमने एक चम्मच ऑयल का डाला है, इसमें चिकन चिकन डालेंगे और इसी में हम एक चम्मच नमक डालेंगे और इसमें सोया सॉस, सिरका और चिली सॉस ये भी हम एक एक चम्मच डाल देंगे और और आधा चम्मच इसमें लाल मिर्च का डाल देंगे और इसको हम पकाएंगे अच्छी तरीके से। इसको भूनेंगे, बन पकाएंगे ताकि ये गल भी जाए और हमारी अच्छी सी स्पाइसी सी चिकन तैयार हो जाए। तो ज़रूर ट्राई करें इस तरीके से, देसी स्टाइल से आसान और इजी है, घर में पड़ी चीज़ों से बनती है, मतलब कि कोई एक्स्ट्रा हमें बाहर से नहीं लेनी पड़ेगी। ये सब चीज़ें सबके पास ही अवेलेबल होती हैं। तो चिकन हमने बना लिया है, तो चिकन को हमने निकाल लिया है। देखिए हमारी चिकन बन गया है। उसी ही ऑयल में हम प्याज को डाल देंगे। प्याज हमारी इसी ऑयल में बनेगी। हमने अगर ज़रूरत होगी तो एक चम्मच दो चम्मच और हम ऐड करेंगे ऑयल का। तो इसमें हम प्याज को लाइट ब्राउन करेंगे।
प्याज को लाइट ब्राउन करना है इसी हांडी में। तो जी लाइट ब्राउन हमारे प्याज हो गए हैं तो ये हरी सब्ज़ी, टमाटर, शिमला मिर्च, सब्ज़ धनिया, लहसुन और सब्ज़ मिर्च ये हमने डाल दी है। तो इसको ज़्यादा कुक नहीं करना हमने, इसको गलाना नहीं है, इसको इतना पकाना है कि बस ये मसाला इसमें जज्ब हो जाएगी जो इसमें स्पाइसेस हम डालेंगे। तो इसमें हम अपने सारे स्पाइसेस भी इसमें ही ऐड कर देंगे। कोई मुश्किल नहीं है, कोई ज़्यादा स्पाइसेस नहीं है, बहुत इजी से ये dhaba style मेकरोनी बनेगी और बहुत ही मज़ेदार लगती है। तो इसमें चिकन डाल देंगे हम, इसमें छोटे छोटे चिकन नहीं करके डालेंगे, इसमें ये बोटी स्टाइल ही डालेंगे और इस तरीके से बनाएं, अच्छी लगती है बहुत ही। कमेंट्स में मुझे बताया करें कि आपको कैसा लगा। तो मकरूनी हमारी बॉयल हो गई है, गल गई है अच्छे तरीके से, तो इसको भी हम डाल देंगे। बहुत इजी और झटपट बन जाने वाली ये मकरूनी है। मैं ज़्यादा बड़ी बड़ी वीडियोस नहीं बनाती, जल्दी झटपट करती हूँ काम को। वैसे मकरूनी अक्सर मैं साथ ही बनाती हूँ, लेकिन ये dhaba style थी तो इसको इसी तरह बनाना था। अब अंडा जो था वो इसमें डाल दिया हमने और इसको थोड़ा सा ऊपर नीचे करके हम दम पे दे देंगे। ज़्यादा इसको नहीं चलाएंगे चम्मच को, थोड़ा सा ढक्कन दे के इसको दम दे के अंडा इसके अंदर ही पक जाएगा। तो माशाअल्लाह हमारी मकरूनियाँ तैयार हैं, बहुत ही खूबसूरत। तो आप इसी तरीके से ट्राई करें, आप मुझे कमेंट्स में बताएं कि आपको कैसे लगी। फिर हाज़िर होंगे, अल्लाह हाफिज़।